Good morning tenth class. हम growing up pain में समीर नाम के टीनेजर यानी किशोर की कहानी पढ़ रहे थे और इस कहानी में बहुत ही शानदार ढंग से लेखक आर के मूर्ति ने दर्शाया है कि किशोरा अवस्था में किशोरा अवस्था में किस प्रकार एक किशोर व्यवहार करता है और किस प्रकार किशोरा अवस्था ही सबसे मुश्किल अवस्था रहती है। आखिरी लाइन में हम यहाँ तक थे कि वो ये बोल रहा है कि अपने माँ बाप से संबंध तोड़ना कौन चाहेगा? मैं तो इस विचार मात्र से ही वेरी थॉट विचार मात्र से ही रोना शुरू कर देता हूँ। लेकिन ये भी सच है कि मैं अपने माँ बाप से दूर जा रहा हूँ। और या फिर एम आई इमेजिनिंग आगे एक्सक्लेमेटरी साइन है देखना, क्या फिर मैं सिर्फ़ कल्पना कर रहा हूँ? मतलब वास्तविकता में ऐसा कुछ नहीं कि मैं कहीं नहीं जा रहा, कुछ भी नहीं बदल रहा, सब बराबर है। या तो ये है कि मैं दूर जा रहा हूँ और या फिर ये मेरी कल्पना है। I think मैं सोचता हूँ, मैं महसूस करता हूँ, अपा इज़ वॉचफुल. मैं सोचता हूँ कि पिताजी वॉचफुल एंड वेरी। देखिए, वॉचफुल का अर्थ होता है जी सावधान। क्या होता है? सावधान। और वेरी है ये ध्यान से देखना, डब्ल्यू ए आर वाई, इसका अर्थ होता है चौकन्ना रहना, चौकन्ना रहना। I think Appa is watchful and wary when he meets me. बोल रहा है मैं ये सोचता हूँ कि अप्पा यानी मेरे पिताजी जब भी मुझसे मिलते हैं, अब, पहले नहीं अब, बड़े ही सावधान और चौकन्ने रहते हैं। ऑफ कोर्स निसंदेह, his eyes उनकी जो आँखें हैं, ग्लीम विद जॉय। हाँ ये बात बिल्कुल सच है कि उनकी आँखें प्रसन्नता से चमक उठती हैं। ग्लीम विद जॉय का अर्थ है प्रशंसा से चमक उठना। Whenever I walk into his presence, कि जब भी मैं उनकी उपस्थिति में रहता हूँ, मैं अपने पिताजी के सामने जाता हूँ, प्रेजेंस उपस्थिति, हाँ ये बात सच है कि वो खुश हो जाते हैं, लेकिन सावधान और चौकन्ने रहते हैं, वजह क्या है पता नहीं। But is it as spontaneous as it used to be. देखिए मॉडल होता है, यूज्ड टू बी का अर्थ है पहले। क्या ये वैसा ही है जैसा पहले था। स्पॉन्टेनियस का अर्थ होता है जी एक साथ होने वाला, कि क्या जितने सावधान वो आज रहते हैं, जितने चौकन्ने आज रहते हैं, उतने ही चौकन्ने या सहज, स्वाभाविक या सहज स्पॉन्टेनियस क्या उतने ही वो अब भी हैं। और एम आई एनेबल, या फिर मैं स्वयं असमर्थ हो गया हूँ टू फील, महसूस करने में, इट्स वॉरमैथ, अपने पिता के उस भाव की गहराई को। वॉरमैथ वैसे होता है गर्म जोशीता, लेकिन आप आप ये कह सकते हैं कि गर्म जोशीता, या फिर मैं उस चीज़ को समझ नहीं पा रहा because of the curtain, curtain का अर्थ है पर्दा, उस पर्दे की वजह से मैं उस बात को समझ ही नहीं पा रहा। That has come up between us, जो पर्दा हमारे बीच में आ गया है, हो सकता है उस पर्दे के कारण मैं अपने माँ बाप का जो प्रेम है, उनकी चिंता है, उसको समझ नहीं पा रहा। ये भी संभव है। मैं भी हो सकता है बिकॉज ऑफ द कर्टेन, उस पर्दे की वजह से। पर्दा किसका? एक तरफ पेरेंट्स हैं, एक तरफ समीर है, और उन दोनों की सोच जो है, उन सोच के बीच में द्वंद्व, इस तरह द्वंद्व एक जाल सा बुन गया है। He sees me as something different, हो सकता है उस पर्दे के कारण वे मुझे डिफरेंट यानी भिन्न, और समवन का अर्थ है व्यक्ति, कोई और ही व्यक्ति समझते हैं। उनको लगता है कि मैं क्या हो गया हूँ, बदल गया हूँ। A rather misty figure, misty का अर्थ होता है धुंधला। क्या होता है जी? धुंधला। और फिगर का अर्थ होता है जी आकृति। क्या होती है? आकृति। एक धुंधली सी आकृति जो क्या है? इम्प्रेसाइज। इम्प्रेसाइज है यानी अस्पष्ट है, वेग है यानी वेग को भी धुंधला कहते हैं, और इलूसिव है। इल्यूसिव का अर्थ होता है, मैं यहाँ लिख रहा हूँ, भ्रामक। और वो ही भावना डेवलपिंग विकसित हो रही है ए फेम फॉर्म यानी रूप का, दैट इज़ डिफ़िकल्ट जो मुश्किल है, फॉर हिम टू गॉज यानी ये गोज का अर्थ होता है जी समझना समझना। और शायद उसी वजह से उस अस्पष्ट, भ्रामक, संदिग्ध आकृति है, शायद उसी वजह से वो समझ नहीं पा रहे। और आगे लिखा है maybe he too is scared scared का अर्थ डर जाना ऑफ दिस न्यू फिगर और ऐसा भी हो सकता है कि इस नई आकृति से वे भी भयभीत हैं। नई आकृति क्या? ध्यान से समझना। समीर का बदलता हुआ व्यवहार, समीर का बदलता हुआ रूप, चाहे वो शारीरिक हो चाहे मानसिक हो, वो कह रहा है इसीलिए वो जो डेवलपिंग जो विकसित हो रही है फॉर्म यानी आकृति, इट इज़ डिफ़िकल्ट, वह मुश्किल है फॉर हिम मेरे पिताजी के लिए, टू गोज यानी उसको समझना, उसका अनुमान लगाना। या फिर ये भी संभव है कि मेरे जो पिताजी हैं वो उस आकृति से स्केयर्ड हैं, यानी मेरे नए रूप से डरे हुए हैं। इज़ दैट वाई, क्या यही एक वजह है, एट टाइम्स यानी कई बार, क्या यही एक वजह है कि कई बार he makes extra efforts, extra अतिरिक्त, एफर्ट का अर्थ है प्रयास, कि वो अतिरिक्त प्रयास करते हैं to be overtly affectionate. Affectionate का अर्थ होता है स्नेह और ओवर्टली का अर्थ होता है अधिक स्नेह। वो कह रहा है शायद यही कारण है कि कभी कभार वे सबके सामने मुझे स्नेह देते हैं, बहुत ज़्यादा स्नेह देते हैं। I don't know, बोलता है मैं नहीं जानता। Maybe he tries to kill, हो सकता है वो प्रयास करते हैं मारने का, द फियर उस भय को, इन हिम जो उनके अंदर है, बाय ट्रीटिंग व्यवहार करके, मी मेरे साथ, विद कॉशन का अर्थ होता है सावधानी पूर्वक। शायद सावधानी पूर्वक मेरे साथ व्यवहार इसीलिए करते हैं ताकि वे उस भय को, उस डर को जो उनके मन में है उसको मार सकें। He finds safety in treating me as a child, और शायद ट्रीटिंग का अर्थ व्यवहार करना, मी समीर के साथ, एज ए चाइल्ड बच्चे की तरह, फाइंड्स पाना, सेफ्टी सुरक्षित, शायद एक बच्चे की तरह मेरे साथ व्यवहार करके उनको सुरक्षित भाव आता है।
He runs his finger through my thick, और वो अपनी उंगलियाँ घुमाते हैं मेरे थिक यानी सघन, डेंसली कह सकते हैं आप, करली घुंघराले हेयर, और वे मेरे सघन और घुंघराले बालों में उंगलियाँ फेरते हैं। होल्ड्स माई हेड, और मेरे सर को पकड़ते हैं। क्लोज टू his chest, अपने सीने के करीब जब मुझे लगाते हैं। एंड पेट्स मी, और मुझे थपथपाते हैं, मेरी पीठ को थपथपाते हैं, मतलब मुझे गले लगाते हैं। ये व्यवहार भी समीर नामक टीनेजर को, टीनेजर यानी किशोर, मैं यहाँ लिख रहा हूँ किशोर, उसको अपने पिता का ये व्यवहार आज अजीब लगता है। कुछ समय तक कोई दिक्कत नहीं थी, कुछ समय पहले उसकी माँ उसके कमरे में आती थी, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन अब प्रॉब्लम है। ठीक है जी। I would not say I hate him for doing that, ये बड़ी सही बात कही है। I would not से, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि जब मेरे पिताजी मुझे गले लगाते हैं, बालों में उंगलियाँ फेरते हैं तो मुझे ये चीज़ है जो पसंद नहीं या फिर मैं इससे घृणा करता हूँ, ना, ये बात नहीं है। But I am not able to enjoy it as I use to, लेकिन अब मैं उतना समर्थ नहीं रहा जितना पहले था, जितना एंजॉय इन्हीं एक्टिविटीज़ का मैं पहले लेता था। पहले जब भी मेरे माँ बाप या उसके पिताजी उसके बालों में हाथ घुमाते तो उसको आनंद आता था, लेकिन आज वो बोल रहा है मुझे आनंद नहीं आता। वंस, एक बार, I would give the whole world, कि कभी, ये पास्ट के लिए दिखा रहा कि कभी मैं पूरी दुनिया छोड़ सकता था, for being held loving by Appa, कि एक समय वो भी था कि मैं पिताजी के प्यार के लिए सारा संसार छोड़ सकता था, अर्थात उनके प्यार के लिए मैं सब कुछ कर सकता था। नाउ आई फील, अब मैं महसूस करता हूँ, एज if मानो it is not what Appa should do to me, जबकि अब मैं ऐसा महसूस करता हूँ कि यह सब पिताजी को मेरे साथ नहीं करना चाहिए, मतलब उसे सही नहीं लग रहा। इज इट नॉट टाइम, क्या यह वह समय नहीं है? आई टेल माई सेल्फ, मैंने अपने मन में कहा, that he treats me as a grown up, क्या समय नहीं आ गया है कि अब वो मेरे साथ वयस्क की तरह व्यवहार करें, वयस्क बड़े बालक की तरह।
स्पेशली विशेष रूप से when he has been reminding me to behave like one और ख़ास कर या विशेष रूप से उस समय जब वे मुझे रिमाइंड करते हैं, यानी याद दिलाते हैं कि मुझे उसी तरह का व्यवहार करना चाहिए, यानी बड़ों का जैसा व्यवहार करना चाहिए। देखिए रिमाइंडिंग याद दिलाना मी समीर को टू बिहेव व्यवहार करना लाइक वन कि एक तरफ़ तो मुझे कहते हैं कि मेरा व्यवहार कैसा होना चाहिए, बड़ों की तरह होना चाहिए तो क्या मेरे साथ भी बड़ों जैसा व्यवहार नहीं होना चाहिए? आई फॉल एंड स्लीप कई बार वो कह रहा है कि मैं गिर जाता हूँ फॉल गिर जाना फॉल फिल फॉलन स्लीप फिसल जाना। कई बार गिर जाता हूँ, फिसल जाता हूँ स्क्रीम विद पेन दर्द से चीखता हूँ। Because of क्योंकि स्प्रेन क्योंकि मेरे पैर में क्या आ गई स्प्रेन आ गई स्प्रेन का अर्थ होता मोच। जब मैं ऐसा करता हूँ, अम्मा इज़ ऑल काइंडनेस तो माँ, मेरी जो माँ है, वो क्या करती है? दयालुता दिखाती है। नोट अप्पा पिताजी नहीं दिखाते। यानी माँ बहुत दयालु है, लेकिन पिताजी दयालु नहीं है। ही ग्रोल्स और उस समय पिताजी ग्रोल्स का अर्थ होता है गुर्राना या नाराज़गी दिखाना। You are fourteen Sameer, कि थोड़ी सी चोट लगने पर जब मैं रोता हूँ, फिसल जाता हूँ तो मेरे पिताजी गुस्से में बोलते हैं कि तुम चौदह वर्ष के हो गए हो। It is time you learn how to bear pain. Bear का अर्थ होता है जी सहन करना। इट इज़ टाइम का अर्थ होता है समय हो गया है, समय आ गया है, वक्त आ गया है। You learn तुम सीख लो दर्द को सहन करना विद स्टोइक करेज। करेज का अर्थ होता है जी साहस। क्या होता है जी? साहस। और उस समय मेरे पिताजी मुझे ऐसे बोलते हैं कि आप स्टोइक साहस, स्टोइक का अर्थ होता है संयम से, संयम से, साहस से आप ये दर्द सहना सीख लो। You are no longer a child, तुम अब बच्चे नहीं रहे। एक तरफ तो ये कहते हैं और एक तरफ बच्चों जैसा मेरे साथ व्यवहार करते हैं, तो क्या उनको बड़ों के जैसा व्यवहार मेरे साथ नहीं करना चाहिए? ये बात रहती है। I can't forget those words, मैं उन शब्दों को नहीं भूल सकता, यानी ये शब्द मुझे याद रहते हैं। नेक्स्ट इवनिंग और अगली ही सुबह, before Appa has return from office, Appa के दफ्तर लौटने से पहले, आई वॉक टू अम्मा, मैं अपनी माँ के पास गया। शी वेलकम्स मी, और उन्होंने मेरा स्वागत किया विद ए बिग स्माइल, मुस्कुराते हुए। But the smile turn into frown, लेकिन जल्द ही वो मुस्कुराहट, फ्रोन का अर्थ होता है नाराजगी, जल्द ही वो मुस्कुराहट नाराज़गी में बदल गई। फ्रोन का अर्थ त्योरी चढ़ाना। When I ask हर, जब मैंने अपनी माँ से अनुमति मांगी, whether I go for a party at Vishal's house, क्या मैं विशाल के घर जो पार्टी हो रही उसमें जा सकता हूँ? अम्मा से तो अम्मा ने कहा, must be back from nine, नौ बजे से पहले वापस आ जाना। एक तरफ उसको छोटा बता रहे हैं और दूसरी तरफ उसको बड़ा। तो यदि वो बड़ा हो गया तो नौ बजे से पहले आने का मतलब क्या है? लेट तक भी आ सकता है। और लेकिन यदि वो बड़ा नहीं हुआ तो उसके साथ बड़ों जैसा व्यवहार क्यों किया जा रहा है? यानी वो दुविधा में है और वही ये समझाना चाहता है। अब देखिए, अम्मा I am grown up now, अब मैं बड़ा हो गया हूँ। Can I not stay out till all my friends leave, क्या मैं तब तक नहीं रुक सकता जब तक मेरे अन्य मित्र चले नहीं जाएं? I ask, मैंने पूछा। You think you are old enough to be your own Sameer? और मेरी माँ इस बात पे बोलती है कि समीर, you think, तुम सोचते हो कि तुम अब इतने बड़े हो गए कि तुम अपनी इच्छा से काम करोगे। इनफ टू बी योर का अर्थ अपनी मर्जी से करना। रिमेंबर, याद रखो, you are still a child, तुम अभी एक बच्चे हो। कुछ समय पहले क्या बोल रहे थे कि तुम अब बच्चे नहीं रहे, अभी कह रहे तुम बच्चे हो। तो एक ही समय पर एक व्यक्ति दो चीज़ें कैसे हो सकता है, या तो वो बच्चा है और या फिर बड़ा है। वो ना तो बड़ा है ना बच्चा है, उसी अवस्था को कहते हैं क्या, टीनेजर, किशोरावस्था। और वही किशोरावस्था सबसे ज़्यादा पीड़ादायक होती है, इसीलिए इसका शीर्षक रखा गया growing up pains, even though you think otherwise. वो कह रही है कि क्या तुम अपने इतने बड़े हो गए हो कि तुम अपने मर्जी से काम करोगे? और फिर बोल रही है even though you think otherwise, ये भी बोल रही है कि यह याद <clears throat> रखो कि तुम बच्चे हो, अभी तुम वो नहीं कर सकते। आगे लिखा भी है you are at in between age a teenager. क्या लिखा है कि तुम अभी एक किशोर हो, मतलब ना ही तुम बच्चे हो और ना ही वयस्क हो, उसके बीच की आयु हो के हो, तुम्हें सही गलत का कुछ नहीं पता, तुम ये हम जो कह रहे हैं वही करो। और कुछ समय पहले उसके पिताजी कह रहे हैं कि तुम क्या हो गए हो, बड़े हो गए हो, इस तरह मत रहो बच्चों की तरह। तो यहाँ समीर के लिए दुविधा पैदा हो गई। अब वो चाहता है कि उसके माँ बाप उसको या तो बच्चा माने या बड़ा माने। इससे आगे का आखिरी पार्ट हम देखेंगे। उम्मीद आपको समझ आया होगा। कोई भी दिक्कत आप पूछें। दसवीं ए का कोई भी विद्यार्थी या बी का, आज जो वीडियो डाल रहा हूँ, आज से आगे जितने वीडियो डालेंगे, मैं ये नहीं चाहता कि किसी विद्यार्थी के घर फ़ोन करना पड़े या जाना पड़े, और ख़ासकर इस बात के लिए कि आप पढ़ नहीं रहे। आप, मुझे बड़ी शर्म आती है, मैं आपको बता रहा हूँ एक वाकया। एक विद्यार्थी घर कॉल किया, विद्यार्थी ये बोल रहा है कि सर जी टाइम नहीं मिलता, और जो बच्चे हैं उनको 40-40 घंटे मिलते हैं क्या? वही 24 घंटे हैं। फिर मैंने कहा यदि स्कूल आते तो, बोल रहा है कि सर स्कूल की बात अलग थी, स्कूल क्यों करते तुम, स्कूल आते तो काम क्यों करते? बोला सर जी पिटाई से डर के। तो क्या हम पिटाई के डर से पढ़ रहे हैं? ना जी, ऐसा तो कोई इरादा नहीं है। मतलब आप एक विद्यार्थी हैं, आपका परम कर्तव्य है कि आप सीखें, आपका काम है सीखना, चाहे कम सीखें आप, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। उम्मीद करता हूँ ऐसे विचार आपके बिल्कुल भी नहीं रहेंगे। धन्यवाद।